नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। मैं आपको आरपीएफ और आरआरबी टेक्नीशियन के 1000 मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन करा रहा हूं, जो 2018 से लेकर 2023 तक आए हुए क्वेश्चन है वो पढ़ा रहा हूं। ये फोर्थ पार्ट है और ये काफी इंपॉर्टेंट सीरीज है, इससे पहले वाले पार्ट नहीं देखे तो जरूर देखिए। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, ये पुराना करंट अफेयर का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में पूछा था जो रामोन मैग्सेसे अवार्ड है उसके विनर कौन थे। तो देखिए ये पुराना क्वेश्चन है, 2023 में रामोन मैग्सेसे अवार्ड है, 2023 में किसको मिला है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इससे एग्जाम में आता है। डॉक्टर रवि कन्नन आर को राम रामोन मैग्सेसे अवार्ड मिला है 2023 का। ये इंडियन है और 2019 में 2019 में भी एक इंडियन को मिला था, रवीश कुमार को। रवीश कुमार का आप, नाम आपने सुना होगा, ये जर्नलिस्ट हैं रवीश कुमार। जो डॉक्टर रवि कन्नन है उनको हेल्थ केयर में काम करने के पीछे ये अवार्ड मिला है। जो रामोन मैग्सेसे अवार्ड है ना, उसको हम बोलते हैं नोबेल प्राइज ऑफ एशिया। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोबेल प्राइज ऑफ एशिया बोलते हैं रामोन मैग्सेसे अवार्ड को। अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि फर्स्ट इंडियन कौन थे जिनको ये अवार्ड मिला था, तो फर्स्ट इंडियन थे आचार्य विनोबा भावे। ये फर्स्ट इंडियन थे जिनको रामोन मैग्सेसे अवार्ड मिला था। देखिए रामोन मैग्सेसे अवार्ड है ना, ये स्टार्ट हो गया था 1957 में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जितने भी क्वेश्चन मैंने बताए ये काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनिमल डे हम कब मनाते हैं? तो वर्ल्ड एनिमल डे हम हर साल 4 अक्टूबर को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉमस कप रिलेटेड टू। देखिए थॉमस कप कौन से खेल में दिया जाता है और कौन से खेल से रिलेटेड है, तो बैडमिंटन में दिया जाता है थॉमस कप। एक और कप याद रखिए, बैडमिंटन में, बैडमिंटन का ये कप है, इसको बोलते हैं उबेर कप। देखिए थॉमस कप और उबेर कप में दोनों में फर्क है। जो थॉमस कप होता है ना, वो वर्ल्ड्स मेन टीम चैंपियनशिप होती है, और जो उबेर कप होता है ना, वो वर्ल्ड वुमेन्स टीम चैंपियनशिप होती है। तो याद रखो जो वुमेन्स होती हैं बैडमिंटन खेलती है उनके लिए उबेर कप होता है, और जो थॉमस कप होता है वो वर्ल्ड मेन चैंपियनशिप होती है। तो ये दोनों जो कप है ना, उबेर कप और थॉमस कप, ये बैडमिंटन के कप हैं। अगर मैं हॉकी की बात करता हूँ, हॉकी में कौन कौन से कप खेले जाते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट कप है Sultan Azlan Shah cup. Sultan Azlan Shah cup hockey में खेला जाता है, और आगा खान कप ये बहुत आता है एग्जाम में। आगा खान कप है ना, ये भी हॉकी में खेला जाता है। तो ये आगा खान आगा खान कप और सुल्तान आजम शाह कप, ये दोनों हॉकी के कप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ten rupees and one twenty five rupees coin has been created for whom recently. ये पुराना करंट अफेयर का क्वेश्चन है। दस रुपए के कॉइन और एक सौ पच्चीस रुपए के कॉइन बी आर अंबेडकर जी के बनाए गए थे 2018 या 19 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिक्स्ड डबल विंबलडन चैंपियनशिप 2015 में किसने जीती थी? तो देखिए जो विंबलडन चैंपियनशिप है ना, वो एक टेनिस टूर्नामेंट है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। विंबलडन विंबलडन किससे रिलेटेड है? तो ये टेनिस टूर्नामेंट होता है। तो मैं आपको चार इंपॉर्टेंट टेनिस टूर्नामेंट टूर्नामेंट बताता हूँ। इसको हम क्या बोलते हैं? ग्रैंड स्लैम। आपने बहुत बार सुना होगा टेनिस में ग्रैंड स्लैम होते हैं। तो फर्स्ट जो होता है ना, ये मैं स्टार्टिंग से बता रहा हूँ, हर साल ग्रैंड स्लैम होते हैं। सबसे पहला कौन सा होता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है। ये कहाँ पर होता है? ये ऑस्ट्रेलिया में होता है। दूसरा कौन सा होता है? दूसरा होता है फ्रेंच ओपन। दूसरा जो ग्रैंड स्लैम होता है वो फ्रेंच ओपन होता है। तीसरा होता है विंबलडन ओपन और चौथा होता है यूएस ओपन। ये चार जो मैंने आपको बताए ये ग्रैंड स्लैम होते हैं टेनिस में और ये हर साल होते हैं। देखिए जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है ना, ये ऑस्ट्रेलिया में होता है हर साल, ठीक है। जो फ्रेंच ओपन है ना, इससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि फ्रेंच ओपन को हम एक और नाम से जानते हैं, वो है रोनाल्ड गेरोस। रोनाल्ड गेरोस के नाम से जानते हैं हम फ्रेंच ओपन को। ये जो फ्रेंच ओपन है ना, वो फ्रेंच में होता है। तीसरा जो ऑप्शन है हमारा विम्बलडन। विम्बलडन है ये इंग्लैंड में होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये इंग्लैंड में होता है विम्बलडन, और ये ओल्डेस्ट ग्रैंड स्लैम है टेनिस का, ओल्डेस्ट ग्रैंड स्लैम है। ये स्टार्ट हुआ था 1877 में। यूएस ओपन जो है ना, वो यूएसए में होता है। देखिए एक और क्वेश्चन ये आता है कि जितने भी हमारे ग्रैंड स्लैम है ना, वो किस जगह में खेले जाते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया ओपन है ना, ये आउटडोर, आउटडोर हार्ट में खेला जाता है। अलग अलग जैसे क्रिकेट पिच होती है वैसे ही टेनिस में कोर्ट होता है। तो याद रखो आप, अगर फ्रेंच ओपन की बात करता हूँ तो फ्रेंच ओपन है ना, आउटडोर क्ले में खेला जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो फ्रेंच ओपन है वो क्ले में खेला जाता है। अगर विम्बलडन की बात करता हूँ तो ये आउटडोर जो ग्रास होती है ना, उसमें खेला जाता है विम्बलडन। यूएस ओपन की बात करूंगा तो यूएस ओपन भी आउटडोर हार्ड में खेला जाता है, हार्ड कोर्ट होता है उसमें खेला जाता है। और जो फ्रेंच ओपन होता है ना, वो क्ले, क्ले का कोर्ट बनता है, उसमें टेनिस टूर्नामेंट खेला जाता है वाला। और जो विम्बलडन है जो सबसे पुराना है, 1877 में बना था ये वाला, 7 में स्टार्ट हो गया था विम्बलडन। ये आउटडोर ग्लास, ग्रास में खेला जाता है, इसमें ग्रास प्रेजेंट होती है, घास होती है ना, घास के ऊपर खेला जाता है विम्बलडन। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन हमेशा आता है। तो देखिए ऑस्ट्रेलिया ओपन और यूएस ओपन तो आउटडोर हार्ड में खेला जाता है, मगर आपको दोनों फ्रेंच ओपन और विम्बलडन ओपन दोनों के याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है distance of light travel in one year. Light travel करती है एक साल में कितना डिस्टेंस, 10 ट्रिलियन किलोमीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है ASLV launched in, ASLV कब लॉन्च हुआ था? तो ASLV का फुल फॉर्म याद रखो आप, इसका फुल फॉर्म होता है ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, या ऑगमेंटेड की जगह एडवांस भी आ सकता है। तो ये दोनों फुल फॉर्म याद रखो आप इसके। वो जो ASLV है ना, उसकी फर्स्ट फ्लाइट कब हुई थी? उसकी फर्स्ट फ्लाइट आई थी 24 मार्च 1987 में। 1987 में फर्स्ट फ्लाइट करी थी ASLV ने। और इसकी लास्ट फ्लाइट कब थी, ये क्वेश्चन में पूछा था, तो 4 मई 1994 में इसकी लास्ट फ्लाइट लॉन्च हुई थी। मेरे हिसाब से ये आंसर गलत दिया था एग्जाम में, इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए 1987। 1987 में लॉन्च हुआ था ASLV। और ये किसने लॉन्च करा था? इसरो ने। जो ASLV है ना, ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, सैटेलाइट लॉन्च करते थे जिससे हम अभी प्रेजेंट में हम PSLV और बहुत सारे सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है वो यूज करते हैं, PSLV भी बहुत यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडिश इज. देखिए जो रेडिश होता है ना, वो एक एडिबल रूट होता है। तो देखिए एडिबल रूट के एग्जाम्पल आते हैं beet root, turnip, carrot, radish और शुगर बीट, ये सब एडिबल रूट हैं। इसके एग्जाम्पल डायरेक्ट एग्जाम में आ जाते हैं, तो याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेड प्लानेट। देखिए रेड प्लानेट हम कौन से प्लानेट को बोलते हैं? तो रेड प्लानेट मार्स का नाम है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन आता है, अगर मैं आपसे ऑर्डर्स पूछूं, जो हमारे प्लानेट होते हैं ना, उनके ऑर्डर बताओ आप, जो सोलर सिस्टम में प्लानेट होते हैं उनके ऑर्डर बताओ नियर, नियरेस्ट टू सन। ठीक है, सन के पास से, सन के पास कौन सा प्लानेट है उसके ऑर्डर बताओ आप। तो सन के पास कौन सा प्लानेट है? मर्क्यूरी। मर्क्यूरी के बाद आता है वीनस, वीनस के बाद आता है अर्थ, अर्थ के बाद आता है मार्स, ठीक है, मार्स के बाद आता है जुपिटर, जुपिटर के बा-, बाद आता है सैटर्न, सैटर्न के बाद आता है यूरेनस और यूरेनस के बाद आता है नेपच्यून। तो ये ऑर्डर है, ये ऑर्डर एग्जाम में आ जाता है कि सन के पास सबसे नजदीक कौन सा प्लानेट है, तो वो है मर्क्यूरी, उसके बाद वीनस, फिर अर्थ हमारा, ठीक है, उसके बाद आता है मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। ये ऑर्डर है हमारे प्लैनेट्स का, सोलर सिस्टम में जो भी प्लैनेट है उनका ऑर्डर है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन ये आता है, जितने भी प्लैनेट्स है ना, जितने भी हमारे प्लैनेट आपको बताए मैंने, ये सब रोटेट करते हैं क्लॉकवाइज, ठीक है। जितने भी मैं आपको प्लैनेट बता रहा हूँ ये सब रोटेट करते हैं क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज मतलब वेस्ट टू ईस्ट है ना, वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करते हैं। देखिए ये क्लॉक होती है और क्लॉक का जो कांटा होता है ना वो क्लॉकवाइज घूमता है। तो जितने भी प्लैनेट्स हैं ना सोलर सिस्टम में वो क्लॉकवाइज घूमते हैं, यानी वेस्ट से लेकर ईस्ट तक, एक्सेप्ट सिर्फ दो प्लैनेट ऐसे हैं जो एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन से दो प्लैनेट हैं जो एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, यानी ईस्ट से लेकर ईस्ट टू वेस्ट घूमते हैं। तो वो दो प्लैनेट के नाम याद रखो आप, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। वीनस और यूरेनस, ये दो प्लैनेट ऐसे हैं जो एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, बाकी जितने भी प्लैनेट हैं वो सब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है study of the liver, liver की स्टडी को बोलते हैं हेपेटोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है galvanization of steel and iron is done by. देखिए अगर स्टील और आयरन में जंग लग जाती है तो हम किस चीज की कोटिंग करते हैं, तो अगर आयरन और स्टील में रस्टिंग लग जाती है, जंग लग जाता है, कोटिंग करते हैं जिंक की। तो जब हम जिंक की कोटिंग करते हैं आयरन और स्टील में, उस प्रोसेस को बोलते हैं गैल्वेनाइजेशन। आयरन और स्टील में जिंक की कोटिंग क्यों करते हैं? जिससे जंग हट जाए। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following mountain comes under biodiversity hotspot. देखिए बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इंडिया में चार हैं। पहला कौन सा है? वेस्टर्न घाट्स। वेस्टर्न घाट्स जिसको हम सह्याद्री बोलते हैं, याद रखो सह्याद्री घाट्स बोलते हैं इनको। तो ये एक माउंटेन हो गया, इसका क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर था वेस्टर्न घाट। दूसरा जो हमारा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है वो है हिमालय, हिमालय रीजन। तीसरा जो था, तीसरा जो है वो Indo Burman, Indo Burman region. और जो चौथा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है वो सुंदरलैंड। तो चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इंडिया में, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेस्टर्न घाट जिसको सह्याद्री घाट बोलते हैं, दूसरा हिमालय हो गया, तीसरा इंडो बर्मन रीजन हो गया हमारा, चौथा हो गया सुंदरलैंड। ये चारों याद रखो, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Saraswati Samman awarded winner in 2014। देखिए सरस्वती सम्मान की बात करते हैं तो ये लिटरेसी अवार्ड है, ठीक है, ये लिटरेचर के लिए अवार्ड मिलता है। अगर मैं बात करूं 2023 में सरस्वती सम्मान किसको मिला है, तो प्रभा वर्मा, प्रभा वर्मा को ये अवार्ड मिला है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये एक मलयालम पोएट हैं, तो मलयालम पोएट हैं प्रभा वर्मा को अवार्ड मिला है 2023 वाला। देखिए सरस्वती सम्मान 1991 में स्टार्ट करा था, के के बिरला फाउंडेशन ने स्टार्ट करा था। तो इस सम्मान को के के बिरला फाउंडेशन देता है सरस्वती सम-, सरस्वती सम्मान को। अगर मैं बात करूं कि फर्स्ट सरस्वती सम्मान जो अवार्ड है वो किसको दिया था? तो आपने नाम सुना होगा इनका, इनका नाम है हरिवंश, हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन अमिताभ बच्चन के फादर हैं। इनको पहला सरस्वती अवार्ड, सरस्वती सम्मान अवार्ड मिला था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर मैं बात करूं 2022 में, 2022 का सरस्वती सम्मान किसको मिला था? तो शिव शंकरी, शिव शंकरी को ये अवार्ड मिला था। शिव शंकरी एक तमिल पोएट है। एक बार वो बता देता हूँ, सरस्वती सम्मान 1991 में स्टार्ट हुआ था। के के बिरला फाउंडेशन देता है इसको। जो फर्स्ट पर्सन थे जिनको सरस्वती सम्मान मिला था वो थे हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन को अवार्ड मिला था पहली बार ही है। 2023 का अवार्ड प्रभा वर्मा को मिला है। 2022 का अवार्ड मिला था शिव शंकरी को, और ये तमिल, तमिल में पोएट लिखती हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेलूर मठ लोकेटेड इन, बेलूर मठ कहाँ पर है? यह है वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये पुराना करंट अफेयर का क्वेश्चन है तो हम स्किप करेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है first civilian president of Myanmar. First civilian president कौन थे म्यांमार के? तो वो थे तिन क्यों। देखिए ये म्यांमार है और ये इंडिया है, तो इंडिया की चार स्टेट्स ऐसी हैं जिनकी बॉर्डर म्यांमार से टच होती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में आता है। म्यांमार की बॉर्डर चार स्टेट से टच होती है इंडियन स्टेट से। पहली हो गया अरुणाचल प्रदेश, ये हो गया अरुणाचल प्रदेश हमारा। दूसरा हो गया नागालैंड, ये नागालैंड हो गया, ये मणिपुर हो गया, तीसरा हो गया मणिपुर और चौथा हो गया मिजोरम। तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ये चार स्टेट ऐसी हैं जिनकी बॉर्डर म्यांमार कंट्री से टच होती है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओल्ड नेम ऑफ आईसीसी। देखिए आईसीसी का ओल्ड नेम पूछा है इसमें, इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। जो आईसीसी है ना हमारा, वो 15 जून 1909 को बना था और इसका हेडक्वार्टर था जब लंदन में, लंदन इंग्लैंड में हेडक्वार्टर था आईसीसी का। जब आईसीसी बना था उसका नाम था इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस, याद रखना। तो 2009 से लेकर 2005 तक इसका नाम था इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। फिर 2005 में क्या हुआ, आईसीसी का नाम बदल दिया। 2005 में आईसीसी का नाम रख दिया इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। तो 2005 से लेकर अभी प्रेजेंट तक आईसीसी का नाम क्या है अभी, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। तो याद रखो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आते हैं। मगर 2005 के बाद क्या हुआ, जो हेडक्वार्टर था ना आईसीसी का वो भी चेंज कर दिया, वो चेंज करके दुबई यूएई कर दिया। तो अभी प्रेजेंट में हेडक्वार्टर पूछेगा आईसीसी का तो वो है दुबई यूएई में। अगर ये पूछेगा जब इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस था आईसीसी का नाम, तो हेडक्वार्टर कहाँ था उसका, वो था लंदन इंग्लैंड में। ये दोनों क्वेश्चन याद रखो, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है, आईसीसी के चेयरमैन पूछता है एग्जाम में, तो इसके चेयरमैन है ग्रेग बार्कले। तो ग्रेग बार्कले आईसीसी के चेयरमैन है और ये एग्जाम में बहुत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है officially language of Goa. Goa की ऑफिशियली लैंग्वेज है कोंकणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है distance between the sun and earth. तो 149.6 मिलियन किलोमीटर का डिस्टेंस है सन में और अर्थ में। इनके बीच में कौन कौन से प्लानिट आते हैं, ये सन हो गया, सन के बाद आता है मर्क्यूरी। मर्क्यूरी के बाद आता है वीनस और वीनस के बाद आता है अर्थ। तो अर्थ और सन के बीच का डिस्टेंस कितना है, ये क्वेश्चन में पूछा था, तो 149.6 मिलियन किलोमीटर का डिस्टेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है IIM recently open in which state. पुराना क्वेश्चन है करंट अफेयर का, आईआईएम ओपन हुआ था आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Salar Jung museum located in, तो सोलार जंग म्यूजियम है हैदराबाद और हैदराबाद तेलंगाना स्टेट में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Indira Gandhi National Centre for Art in, जो national Indira Gandhi National Central Art का कहां पर है, वो है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिजोरम कैपिटल, मिजोरम की कैपिटल है ऐजवाल। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये पुराना क्वेश्चन है, इसमें पूछा था इंडियन की टी ट्वेंटी वुमेन्स टीम है उसके कैप्टन कौन थी 2016 की, तो वो थी मिताली राज। ये पुराना क्वेश्चन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, वर्ल्ड हैप्पीएस्ट कंट्री कौन सी है, ये भी पुराना क्वेश्चन है, मगर 2024 में वर्ल्ड हैप्पीएस्ट कंट्री कौन सी है, वो है फिनलैंड। तो फिनलैंड वर्ल्ड हैप्पीएस्ट कंट्री है। सेकंड नंबर में डेनमार्क। तो आपको जो डेटा याद रखना है 2024 का याद रखना है। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो 143 टोटल कंट्रीज हैं, उसमें से 126 रैंक है इंडिया की। तो इंडिया की रैंक कितनी है हैप्पीएस्ट कंट्री में 126 रैंक। अगर फर्स्ट रैंक पूछेगा तो फिनलैंड सबसे हैप्पीएस्ट कंट्री है, सेकंड में डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है name of the Pakistan parliament. Parliament Pakistan की जो पार्लियामेंट है उसका नाम क्या है, मजलिस ए शोरा पाकिस्तान की पार्लियामेंट का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which gas is mostly present in Venus atmosphere. देखिए जो वीनस एटमॉस्फेयर है उसमें CO2 मिलती है, CO2 को हम बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the most intelligent mammal on the earth. सबसे इंटेलिजेंट मैमल कौन सा है अर्थ में, वो है डॉल्फिन। देखिए डॉल्फिन गंगा में मिलती है हमारी, जो माँ गंगा है, गंगा रिवर, उसमें डॉल्फिन प्रेजेंट होती है, उसमें मिलती है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू एटम्स, आयंस और molecules that's have the same electronic structure in the same number of valency electron is called. तो जो दो एटम, आयन और मॉलिक्यूल्स अगर उसके सेम एटॉमिक स्ट्रक्चर है और same number of vacancy electron है तो उसको हम बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीडीएम स्टैंड फॉर, सीडीएम का फुल फॉर्म क्या है, कैश डिपॉजिट मशीन सीडीएम का फुल फॉर्म है। ये फोर्थ पार्ट था जो मैं आपको 1000 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करा रहा हूँ, उसका वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ। आरआरबी टेक्नीशियन में बहुत ज्यादा वैकेंसी आई है इस बार, इस बार सिलेक्शन आप आराम से ले सकते हो। और जो मैं आपको ये क्वेश्चन करा रहा हूँ उससे हंड्रेड परसेंट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching MCQ IQ. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज MCQ IQ को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching MCQ IQ.